और आपने दिवाली के बाद एक बड़ा धमाका कर दिया। जहन के अंदर है वो भी बाहर लाएंगे, जिस सच की आपने अपने जहन के अंदर कब्र खो दी है।
नहीं, मैंने कोई और आप यकीनन तौर पे एक बात मानेंगे, पिछले तीस वर्ष से paonta sahib जहां था वहीं का वहीं खड़ा है। शॉर्टेज है, पर वो डीएमएफटी का पैसा आया, हमारे विधायक जी ने वो पैसा फिर अपने मनमाने बंदों को दिया। वो सिर्फ पैसा सिर्फ अपने करीबियों के पास लगाना चाहते हैं।
सत्ता पक्ष में होकर आप जो विपक्ष के ऊपर हमलावर हो रहे हैं,
हमारे सत्ता पक्ष के विधायक साहब जो काम कर रहे हैं, आज भी जो कर रहे हैं, वो सिर्फ अपने चहीतों का, अपने रिश्तेदारों का कर रहे हैं। वो ये कहाँ की राजनीति है? paonta sahib में दुर्दशा का हाल कारण माननीय आज के हमारे चुने हुए विधायक हैं। उनकी सोच में कोई डेवलपमेंट नहीं है। या वो कहते हैं कि मैं लाया और तुम्हारी सरकार चला नहीं पाई, या बगानी का पुल बन गया और इधर से सड़क जुड़ नहीं पाई। तो जब बगानी के पुल की डीपीआर बनी तो जोड़ने में उस टाइम में आप कहाँ थे? तब आज जो आप हमारी सरकार पर ठीकरा फोड़ रहे हैं, उसका सारा का सारा कारण आज मौजूदा विधायक हैं, वो जवाब दें शहर की जनता को कि आप वो MLA प्रायोरिटी दो साल हो गए, MLA प्रायोरिटी का पैसा सार्वजनिक करें, उन्होंने कहाँ लगाया अपना MLA प्रायोरिटी का पैसा? अभी ओडीएम
पहली बार आप हमलावर हो रहे हैं सुखराम चौधरी साहब पर।
नहीं, मैं पहली बार नहीं हो रहा हूँ, लोगों को गुमराह कर रहे हैं। अभी वो पीछे मीडिया से रूबरू हुए और सीपीएस के ऊपर उन्होंने बोला कि न्यायालय ने ये किया वो किया, बस सीपीएस आप नहीं रहे, इसी इसी आप कानून के तहत आप भी सीपीएस रहे हैं। आपने सुख सुविधाएं आपने इस्तेमाल नहीं करी, तब तो आप एम्बेसडर गाड़ी में घूमते थे, एम्बेसडर गाड़ी मिली भी थी इनको साहब को, सीपीएस थे तो। आज ये हमारी सरकार पे हमलावर हो रहे हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगा आपके माध्यम से उनको भी कि कृपया अभी पक्षपात ना करें, ये अब ज़्यादा लंबा समय नहीं है उनका, या उनका आखिरी टेन्योर है। इस
मीडिया वाले टारगेट में कैसे आगे साहब?
मीडिया वाला कोई टारगेट में नहीं है, आप भी मीडिया वाले हैं, पर जो लोग मीडिया की आड़ में, यहाँ पे इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री को परेशान करना, माइनिंग है तो माइनिंग में माइनिंग के ऑफिसर्स को परेशान करना, डॉक्टर्स हैं तो डॉक्टर्स को प्रिस्क्रिप्शन क्या लिखना उसमें सलाह देना, या किसी भी चीज़ में हस्तक्षेप करना, और अगर उनकी बात ना मानी जाए तो वो एक हेडलाइन बनाकर उनको बदनाम करना, ये पत्रकारिता मेरे को समझ नहीं आई।
ये ये हताशा है क्या आपकी कि रह रह कर जो खबरें चली है ना, खुल के नाम नहीं लिखा गया आपका, ये हताशा है क्या आपकी?
नहीं, मेरी कोई हताशा नहीं है कि आप ही कंप्लेंट करेंगे, आप ही कंप्लेंट बताएंगे कैसे वापस होगी, और आप ही बताएंगे कंप्लेंट का नुकसान क्या होगा और कंप्लेंट से रेमेडी कैसे होगी। तो फिर भाई साहब जरूरत क्या है किसी की कोर्ट कचहरी, इन सब चीज़ों की जरूरत क्या है? आप ये मानो कि संजीव जी, अगर मान लो मैंने कोई गलत काम किया है और आप ही के किसी पत्रकार बंधु ने उस खबर को निकाला, स्तंभ है, मेरी बात काटिए मत, तो भाई हम तो घबराने वाले नहीं है ना, आज ना घबराए ना। मैं कहता हूँ ये काम जो मैंने किया है इसमें मुझे कोई शर्म नहीं है।
क्या स्टिंग ऑपरेशन का ताना बाना आपने बुना था?
नहीं, मैंने स्टिंग ऑपरेशन का ताना बाना नहीं बुना था। एक <clears throat> बार बार समझाने के बाद भी
कह रहे थे कि भैया अवनीत सिंह लाम्बा साहब एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई नहीं।
नहीं, मैं ऐसा हुआ कि
नहीं लांबा साहब, अगर आप सही थे तो इसमें नेगोशिएट करने की जरूरत कहाँ पड़ी? मीटिंगों के दौर जो है वो लगातार जारी थे, लंबे समय तक बातें चलती रही।
किनके साथ, वो भी हमारे जैसे हमारे मित्र ही हैं। पहले मैं उनको मौका देता रहा कि ये गलत है जो तुम कर रहे हो, ये गलत है, इसमें सच्चाई नहीं है। वो
मित्र मित्र थे और मित्रों का स्टिंग ऑपरेशन हो गया।
नहीं, मित्र का स्टिंग ऑपरेशन नहीं हुआ। फिर आप बार बार ऑपरेशन मैंने कोई नहीं किया। जब उनको इस चीज़ का डर भय ही खत्म हो गया कि इन चीज़ों से कुछ हो सकता है, मतलब उन्होंने अपने आप को कोर्ट कचहरी से भी ऊपर मानना शुरू कर दिया, तब मुझे कानून का सहारा लेके उनको समझाना पड़ा कि कानून भी कोई चीज़ है। और, और लोग
पूरे प्रकरण का जो वीडियो था, कह रहे कि अवनीत सिंह लांबा साहब उस वीडियो को चबा गए।
नहीं, मैं वीडियो मैंने अपने, क्योंकि वो एक कारण, आपने तो भी मैंने एक मुद्दा दिया है, मेरे पास ऐसे सौ मुद्दों की वीडियोस है। मेरे पास डॉक्टर्स पोंटा के, मेरे पास माइनिंग डिपार्टमेंट के एम्प्लॉयज़, मेरे पास फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के एम्प्लॉयज़, मेरे पास तहसील के एम्प्लॉयज़, म्युनिसिपल कमेटी के एम्प्लॉयज़, एसडीएम ऑफिस के एम्प्लॉयज़ आने के एक एक आंसू बहाए हैं उन्होंने। मैं नहीं कह रहा अवनीत सिंह लांबा कोई साफ सुथरा आदमी है, मैं भी हो सकता है सौ में से नब्बे परसेंट मैं भी गलत हूँ, पर कोशिश तो करें ना ठीक होने।
एक अच्छा,
और आप देखेंगे कि दिवाली के बाद से अभी तक अगर आपको दिखे और समझे तो पूरी पत्रकार लॉबी ने मुझे सपोर्ट किया।
जैसे ही कैमरा ऑन हुआ वैसे ही आपके कानों तक हमारी यानी स्टिंगबाज की आवाज़ पहुंची होगी। यकीन आपके जहन में एक सवाल आया होगा कि आखिर फिर से अवनीत सिंह लांबा साहब का इंटरव्यू क्यों और किस लिए? तो जनाब आगे आपको आपके हर सुलगते सवाल का जवाब देंगे। नमस्कार, हमेशा की तरह आपके साथ मैं संजीव शर्मा हूं और कैमरे के पीछे मेरे सहयोगी की मौजूदगी। चंद रोज पहले paonta sahib में वो कुछ हुआ जिसकी कल्पना किसी ने भी नहीं की थी, लेकिन जब उस पूरे प्रकरण के तार कांग्रेस के युवा नेता अवनीत सिंह लांबा से जुड़े तो कई सवाल जो है वो उठने लगे। अब उन सवालों के बीच में कई सवाल होंगे ना, और इन सवालों का जवाब आपको भी जानना होगा क्योंकि मसला आप सबसे जुड़ा हुआ है। अवनीत सिंह लांबा साहब, शुक्रिया स्टिंगबाज से जुड़ने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका संजीव जी।
चंद रोज के बाद या फिर महीना भी नहीं बीता है, दोबारा आपके पास आना पड़ रहा है। ये कहूं कि क्या इस बार जो है,
नहीं, दिवाली दिवाली पे दिवाली पे आए थे आप। दिवाली पे हम एक बधाई संदेश था, उसके बाद आज आप आए हैं तो भी आपके मन के कुछ प्रश्न हैं जो मैंने उत्तर देना है, तो आपने मुझे बोला कि आप कैमरे पे आएंगे, मैं कहा निसंकोच आएंगे।
दिवाली निकल गई और आपने दिवाली के बाद एक बड़ा धमाका कर दिया।
नहीं, मैंने कोई धमाका नहीं किया, ये आप गलत बोल रहे हैं। इस तरह के शब्दों से क्या होता है कि जो हमने काम करने की कोशिश करी है उसके पीछे एक ही मंशा आ जाती है कि अपने आप को कुछ गलत चीज़ को सही साबित किया है। ऐसा नहीं है। आप अपने सवाल पूछिए, मैं बेबाकी से आपके सवालों को जवाब दूंगा।
चलिए सवालों में भी लौटेंगे, है ना। पहले राजनीति की बात करते हैं, फिर गर्माहट की बात करेंगे, फिर वो भी बताएंगे जो आपके जहन के अंदर है, वो भी बाहर लाएंगे जिस सच की आपने अपने जहन के अंदर कब्र खोद दी है। राजनीति की तरफ लौटते हैं। विकास के लिहाज से paonta sahib को आप कहाँ देख रहे हैं?
paonta sahib के अगर आप बात करें तो मैं कई पिछले दिनों में कई इंटेलेक्चुअल लोगों से मेरी बातचीत, सीनियर सिटीजन ग्रुप से, इंटेलेक्चुअल लोगों से मैं मिलता हूँ, और आप यकीनन तौर पे एक बात मानेंगे, पिछले तीस वर्ष से paonta sahib जहाँ था वहीं का वहीं खड़ा है। अगर कोई डेवलपमेंट हो रही है, हाईवेज़ की हो रही है, तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम में हो रही है। अगर आप देखें कि हर साल बारिश आती है, जम्बू खाले वाला एरिया हमारा डूब जाता है, गुलाबगढ़ वाले एरिया का पुल टूट जाता है, उसका कारण टूटने का पानी बताया जाता है। पर अगर पिछले तीस वर्षों में अगर आप देखेंगे, उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार तीन तक सरदार रतन सिंह जी के वो उन्नीस सौ नब्बे का डेकेड था। उसके बाद सुखराम चौधरी जी को आज इतना टाइम हो गया है, बीच में सरकार हमारी भी आई, ये भी हमारी चल रही है कांग्रेस की, पर कोई विजन नहीं है। आप देखो जम्बू खाले का पानी, जंगल का पानी ऊपर से नीचे आता है, उस पानी की दिशा हर बारी बदल जाती है और कहीं ना कहीं वो कभी गुलाबगढ़ वाले एरिया में नुकसान देता है, कभी वो स्कॉलर्स होम वाले स्कूल वाले एरिया में देता है, कभी वो बद्रीपुर जो आपकी कॉलोनी जितनी बनी है दारूवाला रोड पे, तो वहाँ पे आप देखो निरंकारी भवन वाली साइड सारी जगह डूब जाती है। कोई इस चीज़ का विजन एक डॉक्यूमेंट बनाना ही नहीं चाहता। मैं आपको बताऊं, पिछले दिनों में मेरे को कहने में कोई संकोच नहीं है, हमारे पौंटा में माइनिंग है, इसका डीएमएफटी का पैसा होता है, सरकार के पास फंड की शॉर्टेज है, पर वो डीएमएफटी का पैसा आया, हमारे विधायक जी ने वो पैसा फिर अपने मनमाने बंदों को दिया। अपना MLA प्रायोरिटी का पैसा भी वो शहर की तरक्की में कहीं नहीं लगाना चाहते, वो सिर्फ पैसा सिर्फ अपने करीबियों के पास लगाना चाहते हैं।
तो सत्ता पक्ष में होकर आप जो विपक्ष के ऊपर हमलावर हो रहे हैं।
मैं, मैं आपको बताता हूँ, मैंने भी राजनीति में रहकर सीखा है कि अगर आप किसी डिपार्टमेंट से काम कराएंगे तो फंड ला के ही कराएंगे। फंड लाने का काम पहला दायित्व चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव का होता है। वो हमारी लड़ाई लड़ता है, चाहे वो सत्ता में है चाहे वो सत्ता में नहीं है। हमारे सत्ता पक्ष के विधायक साहब जो काम कर रहे हैं, आज भी जो कर रहे हैं, वो सिर्फ अपने चहीतों का, अपने रिश्तेदारों का कर रहे हैं। वो आज भी पांवटा की तरक्की के लिए उनका तरफ कोई ध्यान नहीं है, सिर्फ वो यही कोस रहे हैं। अभी उन्होंने माननीय खुद सीपीएस रहे और आज सीपीएस हमारे अगर न्यायालय ने हटाए हैं तो उसके ऊपर वो आपको प्रवचन देते नजर आए। ये कहाँ की राजनीति है? मैं आपको ये बता रहा हूँ कि
पहली बार ऐसा हो रहा है कि हमें लग रहा है कि भैया इस बार जो है हृदय परिवर्तन जो है आपका हो चुका है, या फिर हम इसे आने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारी मान के चलें। पहली बार आप हमलावर हो रहे हैं सुखराम चौधरी साहब पर।
नहीं, मैं पहली बार नहीं हो रहा हूँ। अगर आप घूम के देखो, मैं पूरी कॉन्स्टिट्यूंसी में घूम रहा हूँ, जहाँ जहाँ मैं जा रहा हूँ वहाँ वहाँ पैसे की शॉर्टेज का वो बहाना मारकर लोगों को गुमराह कर रहे हैं। अभी वो पीछे मीडिया से रूबरू हुए और सीपीएस के ऊपर उन्होंने बोला कि न्यायालय ने ये किया वो किया, बस सीपीएस आप नहीं रहे, इसी इसी आप कानून के तहत आप भी सीपीएस रहे हैं। आपने सुख सुविधाएं आपने इस्तेमाल नहीं करी, तब तो आप एम्बेसडर गाड़ी में घूमते थे।
एम्बेसडर गाड़ी मिली भी थी इनको, साहब को सीपीएस से तो। आज ये हमारी सरकार पे हमलावर हो रहे हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगा आपके माध्यम से उनको भी कि कृपया अभी पक्षपात ना करें, ये अब ज़्यादा लंबा समय नहीं है उनका, या उनका आखिरी टेन्योर है। इस टेन्योर में वो जो कर सकते हैं अपने आप को साबित करने के लिए, अगर तीन साल लोगों को ऐसे ही गुमराह करते रहेंगे कि सरकार पैसे का रोना रो रही है, तो पैसे का रोना, ये भी माननीय मुख्यमंत्री थे, मुख्यमंत्री थे, मंत्री थे, उनके कैबिनेट में पैसे इन्होंने भी ख़राब किए हैं। और आज मैं तो बहुत छोटा सा एक कार्यकर्ता हूँ, पर मेरे दिल को ठेस है कि अगर सीपीएस रहते हुए सीपीएस के ऊपर ये ज्ञान दे रहे थे तो मुझे अच्छा नहीं लगा।
नेताओं की बातें हो गई, नेताओं की चर्चा हो गई, आपके टारगेट में समझ आता है कि जो है सुखराम चौधरी साहब आ गए, क्योंकि वो वर्तमान के विधायक है, है ना, पूर्व के मंत्री। मीडिया वाले टारगेट में कैसे आ गए साहब?
मीडिया वाला कोई टारगेट में नहीं है। आप भी मीडिया वाले हैं, अच्छे अच्छे मीडिया हाउसेज हैं, अमर उजाला से सुरेश जी और हैं, श्यामलाल पुंडीर जी हैं, सुखविंदर जी हैं, धीरज चोपड़ा जी हैं, पौंटा में आप ऐसे नाम लें, दिनेश पुंडीर जी हैं, ज्ञान जी हैं। मैं ऐसे 20-25 नाम अगर यहाँ पे पौंटा में कहते हैं कि बहुत पत्रकार हैं, मैं ऐसे इतने नाम ले सकता हूँ जो पत्रकार हमारे हिमाचल में सबसे अच्छे अगर कोई पत्रकार के गुण है तो हमारे paonta sahib में, हम उसमें बड़े गर्वमानित होकर कहते हैं। पर जो लोग मीडिया की आड़ में, यहाँ पे इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री को परेशान करना, माइनिंग है तो माइनिंग में माइनिंग के ऑफिसर्स को परेशान करना, डॉक्टर्स हैं तो डॉक्टर्स को प्रिस्क्रिप्शन क्या लिखना उसमें सलाह देना, या किसी भी चीज़ में हस्तक्षेप करना, और अगर उनकी बात ना मानी जाए तो वो एक हेडलाइन बनाकर उनको बदनाम करना, ये पत्रकारिता मेरे को समझ नहीं आई।
ये ये हताशा है क्या आपकी कि रह रह कर जो खबरें चली है ना, खुल के नाम नहीं लिखा गया आपका, ये हताशा है क्या आपकी?
नहीं, मेरी कोई हताशा नहीं है। मुझे कहा गया जी आपका नाम नहीं छाप रहे, मेरे को उसमें क्या, अगर मैं एक टैक्स पेयर हूँ, मैं व्यापारी हूँ, मैं कोई बिजनेस कर रहा हूँ, नंबर एक में बिजनेस कर रहा हूँ, कोई चीज़ ले रहा हूँ, कोई बेच रहा हूँ, उसमें नंबर एक में अपना काम कर रहा हूँ। ऑल ऑफ अ सडन एक न्यूसेंस आपके सामने आ जाए कि जी आपने एक गलत तरीके से कोई चीज़ खरीदी और गलत तरीके से उसके, तो उसकी जांच करवाओ। उसकी जांच कौन करेगा? माननीय रेवेन्यू डिपार्टमेंट करेगा। अगर हम गलत होंगे तो उसका आदेश कौन पारित करेगा? डीसी साहब पारित करेंगे, रेवेन्यू कमिश्नर पारित करेगा कि आप ही कंप्लेंट करेंगे, आप ही कंप्लेंट बताएंगे कैसे वापस होगी, और आप ही बताएंगे कंप्लेंट का नुकसान क्या होगा और कंप्लेंट से रेमेडी कैसे होगी। तो फिर भाई साहब जरूरत क्या है किसी की कोर्ट कचहरी, इन सब चीज़ों की जरूरत क्या है? मैं सबको आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ, आने वाले टाइम में इन चीज़ों से घबराना बंद करें।
अगर आपने कुछ गलत किया है, अगर मैंने ही कुछ अवनीत सिंह लांबा ने कोई गलत काम किया है, तो उसकी जांच के लिए सरकारी दफ्तर सक्षम है। और आज भी मैं कहता हूं कि सरकारी दफ्तरों के ऑफिसर्स को भी मैं कहना चाहूँगा, किसी दबाव में ना रहें, कोई दबाव में आने की ज़रूरत नहीं है। अपनी निष्पक्ष जांच करें, कोई भी गलत है उसका कोर्ट कचहरी कानून उसका एक तय करता है उसका। आप ये मानो कि संजीव जी, अगर मान लो मैंने कोई गलत काम किया है और आप ही के किसी पत्रकार बंधु ने उस खबर को निकाला, आप चौथा स्तंभ है, मेरी बात काटिए मत, आपने मेरी चीज़ गलत पकड़ी और उसको लोगों में सार्वजनिक किया, यह आपका कर्तव्य है, दायित्व है, आपके काम के प्रति आपकी एक ईमानदारी है। पर आप ही उसको उजागर करें और आप ही ये बोलें कि अगर ये मेरे से सेटलमेंट नहीं करोगे तो मैं ये कर दूंगा, तो भाई हम तो घबराने वाले नहीं हैं, ना आज ना कल। यहाँ आए थे खाली हाथ आए थे, खाली हाथ चले जाएंगे, पर स्वाभिमान के साथ आए हैं, <clears throat> स्वाभिमान के साथ जाएंगे। इसमें कोई किसी से आप घबराए ना। मैं कहता हूँ ये काम जो मैंने किया है इसमें मुझे कोई शर्म नहीं है।
क्या स्टिंग ऑपरेशन का ताना बाना आपने बुना था?
नहीं, मैंने स्टिंग ऑपरेशन का ताना बाना नहीं बुना था। एक <clears throat> बार बार समझाने के बाद भी जब अभी, क्योंकि मैं ये चीज़ पब्लिक डोमेन में है पर न्याय कोर्ट के अंडर ऑब्जर्वेशन है कुछ चीज़ें, तो मैं उनमें अभी हस्तक्षेप नहीं कर सकता, क्योंकि कुछ चीज़ों की फॉरेंसिक जांच हो रही है, वॉइस सैंपल्स लिए जा चुके हैं, उनकी फॉरेंसिक जांच हो रही है। मैं अभी कोई अपनी तरफ से, फिर तो मेरे और उनमें क्या फ़र्क रह गया कि अगर आज मैं ही कह दूं कि हाँ जो मैंने किया है वो ठीक था, तो उसको अगर मैंने जो किया वो ठीक था, वो न्याय कोर्ट डिपार्टमेंट्स तय करेंगे। अगर मैंने कुछ गलत किया है तो मेरे पास बैकफायर होगा।
एक शोर मचा था, दूर कहीं ढोल बजा था, कह रहे थे कि भैया अवनीत सिंह लांबा साहब एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई नहीं।
नहीं, मैं ऐसा हुआ कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने मिलके एक प्रेस नोट जारी किया, उन्होंने अपनी मीटिंग करी, क्योंकि कहीं ना कहीं जो विक्टिम पार्ट थे वो लोग थे। यहाँ पर इंडस्ट्री है, तकरीबन तकरीबन मैं उस दिन पता कर रहा था तो कुछ जिस इंडस्ट्री को मेरे साथ इन्वॉल्व कर रहे थे, चौदह से पंद्रह करोड़ रुपए वो तनख्वाहें देते हैं एक महीने में। तो वो लोग हमारे लिए पोंटा के अन्नदाता है। ऐसी अगर मैनकाइंड ग्रुप की बात करें तो मैनकाइंड ग्रुप भी इतनी तनख्वाह देता है, सन फार्मा भी इतनी देता है, तो तकरीबन सौ करोड़ से ऊपर सैलरी आती है पोंटा के अंदर। तो ज़्यादा नहीं तो आधी तो हमारे पोंटा में खर्च होती होगी। ये हमारा एक बहुत बड़ा रेवेन्यू है। और अगर किसी फैक्ट्री में किसी जगह पर कोई इंसिडेंट हो जाता है, मान लो किसी फैक्ट्री में अंदर कोई कमी की वजह से कोई दिक्कत आई और एक दिक्कत हुई और उसकी वजह से कोई जान माल का नुकसान हो गया या कोई और चीज़ हो गई, तो वो इतना डरा दिया जाता है फैक्ट्री के मालिक को कि वो बेचारा, वो भी तो बेचारा, उसने तो नहीं किया ना कुछ। एक एक चलती हुई एक साइकिल है, चल रहा है, कोई काम चल रहा है, चलते चलते कोई चीज़ खराब हो गई और उससे किसी चीज़ का नुकसान हो गया। तो वो इतने लोग परेशान थे इंडस्ट्री वाले यहाँ पे कि ज़मीन खरीदते थे, हमारा वन वन एट जो है वो एक थोड़ा सख्त कानून है, अगर उसकी सख्ती के साथ चलो तो उतना दिक्कत वॉयलेशन आ ही जाता है कहीं ना कहीं। पर उस वॉयलेशन को पकड़ कर उसको ब्लैकमेल इतना ज़्यादा कर दिया जाता है कि वो न्यूसेंस उनके दिमाग में क्रिएट होते हैं कि हमने क्या किस घड़ी यहाँ पे आके फैक्ट्री लगा ली और यहाँ पे काम कर लिया, हम तो यहाँ दुखी हो गए। तो वो चीज़ों को कंट्रोल करना किसके, हम यहाँ पर संरक्षण देने के लिए बैठे हैं, नेता हैं। अगर हम उनको फैक्ट्री वालों को फ़ोन करके नौकरियाँ लगवा सकते हैं तो हम उनकी मदद के लिए भी खड़े हो सकते हैं। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए नहीं करी गई कि मैं आपको आपको पहले आपकी आपकी बात, मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए नहीं करी कि उन्होंने प्रेस नोट जारी किया, उन्होंने दिखाया कि, और प्रशासन ने, पुलिस डिपार्टमेंट ने बहुत मुस्तैदी से काम किया, हमें ऐसी जरूरत नहीं लगी तो हमने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करी, तो मैंने भी नहीं करी, क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का कारण तब बनता है जब मेरा काम ना हो रहा होता।
आपने आपने मदद की या नेगोशिएशन की?
अच्छे से काम चल रहा है, दोषी अपने आप को सही बता रहे हैं, हम अपने आप को सही बता रहे हैं। अब जो एक तीसरा माध्यम जो वाकई में जो कोर्ट कचहरी कानून बने हैं, अब उनको अपना काम करने देते हैं।
नहीं लांबा साहब, अगर आप सही थे तो इसमें नेगोशिएट करने की जरूरत कहाँ पड़ी? मीटिंगों के दौर जो है वो लगातार जारी थे, लंबे समय तक बातें चलती रही।
किन के साथ?
जो भी जिन भी पत्रकारों का जो नाम जो है वो आप नहीं चाहते कि सामने आए, हम भी नहीं चाहते कि सामने आए, फिर मीटिंगों का दौर क्यों चलता रहा?
नहीं, मीटिंगों का दौर इसलिए चलता रहा कि पहले वो भी हमारे जैसे हमारे मित्र ही हैं, पहले मैं उनको मौका देता रहा कि ये गलत है जो तुम कर रहे हो, ये गलत है, इसमें सच्चाई नहीं है। वो
मित्र मित्र थे और मित्रों का स्टिंग ऑपरेशन हो गया।
नहीं, मित्र का स्टिंग ऑपरेशन नहीं हुआ। फिर आप बार बार ऑपरेशन मैंने कोई नहीं किया। जब उनको इस चीज़ का डर भय ही खत्म हो गया कि इन चीज़ों से कुछ हो सकता है, मतलब उन्होंने अपने आप को कोर्ट कचहरी से भी ऊपर मानना शुरू कर दिया, तब मुझे कानून का सहारा लेके उनको समझाना पड़ा कि कानून भी कोई चीज़ है और, और लोगों को भी ये समझ आए कि मात्र किसी हेडलाइन में ये लिख देने से कि एक कारोबारी ने किया घिनौना अपराध, पता लिखो सही उसके अंदर है क्या। किसी को डिफेम करना बड़ा आसान है। आने वाले टाइम में एक लेसन वाली बात है कि किसी के बारे में लिखने से पहले दस बारी कुछ सोचे।
पूरा ये जो प्रकरण था, पूरे प्रकरण का जो वीडियो था, कह रहे कि अवनीत सिंह लांबा साहब उस वीडियो को चबा गए।
नहीं, मैं वीडियो मैंने अपने पब्लिक डोमेन में इसलिए नहीं डाला वीडियो को क्योंकि एक इंसानियत होती है इंसान में कि कि अगर कोई अपराध करने के बाद, क्योंकि उसमें एक बंधु ने तो मुझे खुद बोला कि ज़िंदगी में हम ठीक रहेंगे और वो ठीक भी थे, तो किस कारण से मुझे नहीं, हो सकता है कि उनको जिसने खबर दी हो गलत तरीके से दी हो और वो मैंने अपने मन में एक सॉफ्ट कॉर्नर रखा कि वीडियो ऐसे नहीं चलना चाहिए, क्योंकि फिर वो लोग उसका फ़ायदा नहीं होता कोई, क्योंकि कहीं ना कहीं उसको लोग मिस इंटरप्रिटेट करेंगे। मैं नहीं चाहता कि किसी के बारे में कोई मिस इंटरप्रिटेशन करे। हाँ, जिस दिन न्यायालय अपना न्याय सुना देगा मैं उसको पब्लिक डोमेन में दे दूंगा। अभी वो पहले उसकी जांच हो जाए, क्योंकि आज तो वो ये कह सकते हैं कि वीडियो फर्जी है, एक बार जांच तो हो जाए, फॉरेंसिक कह दे कि ओरिजिनल है, ये वॉइस ओरिजिनल है, फिर आप पब्लिक डोमेन में दे दूंगा मैं आप लोगों को। और अगर उससे पहले कोई भगवान ना चाहे कि अगर कोई ऐसी चीज़ सामने आ जाए कि और लोग उसमें अभी, क्योंकि वो एक कारण, आपने तो भी मैंने एक मुद्दा दिया है, मेरे पास ऐसे सौ मुद्दों की वीडियोस है, मैं आपके आपके चैनल को कह रहा हूँ, मेरे पास डॉक्टर नहीं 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 मेरे पास डॉक्टर्स पोंटा के, मेरे पास माइनिंग डिपार्टमेंट के एम्प्लॉयज़, मेरे पास फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के एम्प्लॉयज़, मेरे पास तहसील के एम्प्लॉयज़, म्युनिसिपल कमेटी के एम्प्लॉयज़, एसडीएम ऑफिस के एम्प्लॉयज़ आने के एक एक आंसू बहाए उन्होंने कि अगर हमसे कोई गलती हो गई या हमने कुछ जाने अनजाने को हस्ताक्षर कर दिया या कुछ हमने ऐसा कुछ गलत काम नहीं किया पर हो गया, तो हमें इतना परेशान कर दिया कि हमारे को बीपी की गोलियां लग गई हैं, किसी को डिप्रेशन की गोलियां लग गई हैं।
डरा डरा रहे आप, आप डरा रहे हैं।
तो उन लोगों को किस तरह आप बताओ, अभी तो एक है प्रकरण, हमने अब मौका दिया है समाज में अगर सुधर जाएंगे। मैं नहीं कह रहा अवनीत सिंह लाम्बा को साफ सुथरा आदमी है, मैं भी हो सकता है सौ में से नब्बे परसेंट मैं भी गलत हूँ, पर कोशिश तो करें ना ठीक होने की।
एक अच्छा वातावरण जिसके लिए paonta sahib की पहचान है। हम नहीं चाहते ना कि paonta sahib हेडलाइंस में आए, हम नहीं चाहते कि paonta sahib को उस निगाह से देखा जाए, यहाँ को, यहाँ की आवाम को, है ना, यहाँ की फिजाव को। कुछ बेहतर होगा क्या?
बिल्कुल होगा। और आप देखेंगे कि दिवाली के बाद से अभी तक अगर आपको दिखे और समझे तो पूरी पत्रकार लॉबी ने मुझे सपोर्ट किया, इसलिए मैंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करी। मेरे अच्छे मित्रों ने मुझे बोला और मैं उनको भी, जिन लोगों ने, जो लोग इस तरह के काम करते हैं, जो आगे आगे खबरें छाप के डराते हैं, मैं उनको भी कहना चाहूँगा कि इस तरह का कार्य मत करें। हमारे पोंटा में पहले रेवेन्यू शॉर्टेज है, आज बाज़ार में इतनी पैसे की दिक्कत है, लोग कारोबारों में दिक्कत है, तो अभी यहाँ का माहौल को थोड़ा सा शांत करें ताकि लोग काम कर सकें। काम करने के बाद आप अपने आप ही समझ जाएंगे थोड़े दिन में क्या होना है, कि आपका वातावरण भी अच्छा होगा। मैं कुछ बातें बोलना नहीं चाह रहा, मेरे मन में है, मैं बोल देता हूँ।
लांबा साहब, अब अब नेगेटिव बात नहीं कर रहे, आप कह रहे हैं कि चलो पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ते हैं। क्या ये जो पूरा प्रकरण हुआ, पूरा मसला हुआ, तमाम लोग अपने हैं, क्या इस रिश्ते के बीच में मिठास की गुंजाइश और जो दरारें पड़ी है, क्या उन दरारों को पाटने की जो कोशिश है वो अवनीत सिंह लाम्बा साहब की तरफ से की जाएगी?
नहीं, मेरी तरफ से कुछ नहीं होगा, मैं तो साफ सुथरा चलता रहूँगा। जिसने अपने जीवन में सीधे रास्ते में चलना वो सीधे रास्ते अपना चले, मैं अपना चल रहा हूँ।
कानून के दायरे में चीज़ें हैं और ये इस तरह का केस है, तीन सौ आठ दो लगी हुई है। ये अगर आप सेक्शन देखेंगे, ये हिमाचल प्रदेश में पहली बार सेक्शन लगे हैं। और मैं सलाम करूंगा पुलिस डिपार्टमेंट को, मैं धन्यवाद करूंगा मीना जी एसपी साहब का, मैं धन्यवाद करूंगा हमारे एसएचओ नेगी जी का और डीएसपी आईपीएस मैडम का, जिन्होंने पूरी सख्ती से कारण इसको लिया और एक मिसाल कायम करके दी कि हाँ ये चीज़ें भी हो सकती हैं। नहीं तो एक्सटॉर्शन में आज तक ये चीज़ें पॉसिबल नहीं थी। इनको भी ये लगता था कि एक नोटिस देंगे छूट जाएंगे, कल को कोई भी इस तरह की हरकत करेगा, चाहे मैं भी करूँगा, तो ये चीज़ें होंगी, संभव है।
कांग्रेस में एक बड़ा बदलाव हुआ है और जिस तरह कार्यकारिणी भंग हुई है उसको लेकर अभी अपडेट क्या है और क्या कुछ होने वाला है? अगर ताजपोशी की बात करें तो क्या अवनीत सिंह लाम्बा साहब के हिस्से में बड़ी जिम्मेवारी आने वाली है क्या?
नहीं, वो अभी क्या था, ये पहले से ही था। पीसीसी में बहुत ज़्यादा हमारे प्रदेश कांग्रेस कमेटी मेंबर थे, तो रानी प्रतिभा जी की अध्यक्षता में ही पीसीसी को माननीय मुख्यमंत्री जी ने और डिप्टी सीएम साहब ने मिलकर एक प्रस्ताव भेजा था दिल्ली हमारे आईआईसीसी को कि पूरी कार्यकारिणी को भंग करके नए तरीके से जो काम करने वाले जागरूक लोग हैं, जो का, आगे काम करना चाहते हैं, और सरकार में सत्ता में भी जो पीसीसी और प्रदेश कांग्रेस कमेटी का ऐसा माध्यम है जहां से हम अपने जो रुष्ट कार्यकर्ताओं को एडजस्ट करके उनको एक नया दायित्व दे सकते हैं, तो उस लिए उन्होंने वो अपना भंग करा है। और अभी पहले प्रदेश कांग्रेस कमेटी और डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स, फिर ब्लॉक प्रेसिडेंट सारे रूटीन में अपना बन जाएंगे और सब अपना कार्य करेंगे। और बहुत टाइम से पेंडिंग था ये काम, ऐसा ये रूटीन की कार्रवाई है और वन मैन वन पोस्ट पे हमारे लीडर्स काम कर रहे हैं। तो अगर जो सरकार में है उनको संगठन में जगह मिल, नहीं मिलेगी और जो संगठन में है उनको सरकार में जगह नहीं मिलेगी, इस तरह का कुछ ला रहे हैं। और ये संगठन के एक ढांचे को मजबूत करने के लिए स्वास्थ्य के तौर पे बहुत अच्छा कार्य है। हम तो पार्टी के साथ हैं, जो दायित्व मिलेगा, बड़ा हो छोटा हो। मैं तो स्टेट में सचिव था, फिर यहाँ का कार्यकारी अध्यक्ष बना, अब मेरे को तो चाहे यहाँ का जनरल सेक्रेटरी लगा दो, क्योंकि पौंटा में तो रूट ज़मीनी स्तर पर जब तक काम नहीं करेंगे तब तक कामयाब नहीं होंगे। तो बड़ा पद से बेटर है वो पद मिले जो ज़मीन पर काम करने लायक हो, वही करेंगे।
जो असंतुष्ट है कांग्रेस से, अभी सत्ता में आप जो बैठे हैं, उन लोगों को मनाने का एक नया सलीका क्या कोई अख्तियार किया है क्या आप लोगों ने?
नहीं, मैं अपना पौंटा की बात बता सकता हूँ। पौंटा में जो लोग रुष्ट हैं, जो रुष्ट होकर बीजेपी में गए थे, मैं बहुत लोगों को ला चुका हूँ वापस और हम पूरे टीम वर्क की तरह काम कर रहे हैं। और पौंटा की मैं सिर्फ बता सकता हूँ कि पौंटा में हम अपना आने वाला भविष्य बहुत सुधार रहे हैं और आने वाले टाइम में सुधरेगा।
शुक्रिया अवनीत सिंह लाम्बा साहब हमसे जुड़ने के लिए। तो अवनीत सिंह लाम्बा साहब थे, कई सवालों का जवाब उन्होंने दिया, कई सवालों का जवाब वो गोलमोल कर गए। उम्मीद कीजिए कि आने वाले समय में जो है उनकी ताजपोशी होगी। ताजपोशी किस लिहाज से होगी इसका इंतज़ार कीजिए। क्या उनके रास्ते में स्पीड ब्रेकर बिछाए जाएंगे, इस बात का इंतज़ार करना होगा। उनकी गाड़ी किस रफ्तार से दौड़ेगी, इस बात का इंतज़ार भी तमाम लोगों को करना चाहिए। संजीव शर्मा, paonta sahib, Stingbaaz।